हेलो एवरीवन, आज की क्लास बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आज हम लोग जानेंगे कि किस तरीके से हम लोग hybridisation के बेसिस पे ये बता देते हैं कि कौन सा सिंगल बॉन्ड है, किसके अंदर डबल बॉन्ड है और किसके अंदर ट्रिपल बॉन्ड है। बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है क्योंकि कई जगह पे आपको ये बताने के लिए आ सकता है कि भाई बताइए कि यहाँ पे सिंगल बॉन्ड होगा, डबल बॉन्ड होगा कि ट्रिपल बॉन्ड होगा। हम लोग कैसे बता देंगे hybridisation के बेसिस पे। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे देखिए हमने hybridisation के बारे में पढ़ा तो वहाँ पे हमने जाना हमारे पास तीन तरीके की hybridisation हमने पढ़ी, एक एस पी थ्री पढ़ी, एक हमने एस पी टू पढ़ी और एक हमने एस पी पढ़ी। तो अगर मैं सिंपल तरीके से बताऊं तो यहाँ पे एस पी थ्री hybridisation में हमारा क्या होगा, हमेशा सिंगल बॉन्ड होगा। इस चीज़ का आप लोग ध्यान रखेंगे। एस पी टू में क्या होगा, डबल बॉन्ड होगा और यहाँ पे एस पी में ट्रिपल बॉन्ड होगा। अब हम लोग कैसे कह दें कि double bond, single single bond, double bond और ट्रिपल बॉन्ड होगा, तो उसके लिए देखो एग्जाम्पल। यहाँ पे अगर मैं एस पी थ्री की बात करूँ तो इसका एग्जाम्पल मैं सी टू एच सिक्स लेके समझा सकता हूँ। कैसे, देखिए हमारे पास क्या है, यहाँ पे दो कार्बन है, ठीक है। अगर मैं इसका नॉर्मल स्ट्रक्चर बनाऊँ तो क्या होगा, दो कार्बन है और इस तरीके से टोटल तीन हाइड्रोजन है, है ना। तो यहाँ पे हमारे पास क्या है कि तीन हाइड्रोजन हमें कंबाइन करने हैं, तो मैं एक इस तरीके से स्ट्रक्चर बना लेता हूँ, ठीक है। ऐसे करके एक कार्बन हो गया ये और दूसरा कार्बन यहाँ पे इस तरीके से आके इससे जुड़ गया है। और यहाँ पे मैं तीन लोब्स इसलिए बना रहा हूँ, क्यों बना रहा हूँ तीन लोब्स भाई, देखो तीन लोब्स मैं इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे एक हाइड्रोजन आएगा, दूसरा हाइड्रोजन आएगा, तीसरा हाइड्रोजन आएगा, यहाँ पे एक, दो और तीन हाइड्रोजन आएंगे। तो इस तरीके से दिखने में कुछ ये स्ट्रक्चर होगा। और हम लोग जानते हैं कि इनके बीच में जो बॉन्ड बनेगा वो कैसा बॉन्ड बनेगा, सिग्मा बॉन्ड बनेगा। और ये भी सारे सिग्मा बॉन्ड है और ये कैसा बॉन्ड आ, कैसा बॉन्ड होगा, सिंगल बॉन्ड होगा इनके बीच में। Then S P to की अगर हम लोग बात करें तो एस पी टू का स्ट्रक्चर बनाने के लिए हम लोग क्या किसका एग्जाम्पल लेंगे, सी टू एच फोर का एग्जाम्पल लेंगे। सी टू एच फोर का एग्जाम्पल लेके देखिए कैसे बनेगा। सी टू एच फोर के केस में आपको पता है कि इस तरीके का स्ट्रक्चर बनता है। तो यहाँ पे हमें बनाना है, दो ही चाहिए हमें, तो एक, दो, तीसरा यहाँ पे कंबाइन कर दो, एक, दो और तीसरा। तो यहाँ पे कार्बन कार्बन आपस में जुड़ गए, सिग्मा बॉन्ड, और बाकी बचता है यहाँ पे हमें हाइड्रोजन लगाना है, तो एक हाइड्रोजन यहाँ पे आ जाएगा बच्चों, एक यहाँ पे, एक यहाँ पे और एक यहाँ पे। तो इस तरीके से इसका स्ट्रक्चर जो है वो बन जाएगा। और फिर ट्रिपल बॉन्ड की बात आती है। ट्रिपल बॉन्ड में हम लोग जानते हैं सी टू एच टू का एग्जाम्पल ले लो, तो ट्रिपल बॉन्ड कुछ इस तरीके का दिखता है आप लोगों को ऐसे करके, ठीक है। तो हमें दो कार्बन को ऐड कराना है, तो हम लोग क्या कर देंगे, सिंपली हम लोग यहाँ पे दो कार्बन को इस तरीके से ऐड करा देते हैं। हमने यहाँ पे दो कार्बन को ऐड करा दिया, ठीक। हमें एक एक हाइड्रोजन लगाना है, तो एक हाइड्रोजन इस साइड लगा दो, एक हाइड्रोजन इस साइड लगा। इसे थोड़ा ठीक से बना लेना इसको, ठीक है। यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, एक हाइड्रोजन यहाँ पे लगा देंगे, तो ये हमारा बन गया सी टू एच टू का। तो एक बार अगेन रिवाइज करा देता हूँ मैं आप लोगों को। देखिए कभी भी अगर हमें बॉन्ड के बारे में पूछा जाए कि सिंगल बॉन्ड बनेगा, डबल बॉन्ड बनेगा तो या ट्रिपल बॉन्ड बनेगा, तो उसके लिए सीधा सा रीज़न ये होगा, जहाँ पे S P three hybridisation आपको मिलेगी वहाँ पे आपका सिंगल बॉन्ड बनेगा, जहाँ पे एस पी टू मिलेगी वहाँ पे डबल बॉन्ड बनेगा, जहाँ पे एस पी मिलेगी वहाँ पे ट्रिपल बॉन्ड बनेगा। I hope आप लोगों को कॉन्सेप्ट जो है अच्छी तरीके से क्लियर हो गया है। बाकी अगली वीडियोस में हम लोग अब मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी स्टार्ट करेंगे, जिसमें हम लोग ये जानेंगे किस तरीके से हम लोग एनर्जी लेवल डायग्राम बनाते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, बहुत ही मज़ा आने वाला है उसमें। और thank you for watching the video.